नमस्कार, मैं हूं praveen gautam। दोस्तों, ये वीडियो जनता के शुद्ध राजनीतिक मनोरंजन के लिए है और इस मनोरंजन में हमारे हीरो हैं manak gupta, हीरोइन है kangana ranaut और सब्जेक्ट है rahul gandhi। दोस्तों, स्मृति ईरानी के जाने के बाद kangana ranaut को लगता है कि rahul gandhi का मजाक बनाकर राजनीति में सफलता की सीढ़ियां चढ़ी जा सकती हैं। हो सकता है pm modi के इतने गुड बुक में आ जाए कि मंत्री वगैरह बनने का नंबर आ जाए या फिर बेस्ट सांसद का अवार्ड मिल जाए। लेकिन हुआ क्या, kangana ranaut के बयान को लेकर बीजेपी ने फटकार लगा दी और आज देश में मजाक बन गया है। rahul gandhi को ट्रोल करना काम नहीं आ रहा। कभी उन्हें पप्पू बोलती हैं और किसी नेता को छोटा पप्पू बोलती हैं, कभी कहती है rahul gandhi नशा करके आते हैं संसद में, और अपने ऐसे उल जुलूल बयान हैं कि पार्टी ही किनारा कर रही है। अब manak gupta के साथ इंटरव्यू में भी कंगना वही फॉर्मूला अपनाती हैं, rahul gandhi पर भड़ास निकालती हैं कि आखिरकार उनमें कौन सी काबिलियत है जो एलओपी बना दिया गया, लीडर ऑफ अपोजिशन बना दिया गया, उसको लेकर नाराज हैं मैडम कंगना। और क्या कहती हैं, और manak gupta ने जबरदस्त ट्रोल वाला मसाला दे दिया है। क्या सवाल करती हैं कंगना जिस पर manak गुप्ता मैडम का सामान्य ज्ञान बढ़ाते हैं और उसके बाद manak gupta पर भड़क जाती हैं kangana ranaut. क्या सवाल करती हैं, सबसे पहले मासूम सवाल सुनिए कंगना का।
On what basis, on what basis उनको ये उपलब्धि क्यों मिली है? ऑपोजिशन लीडर करने के लिए उन्होंने क्या तीर मारा है, क्या मुझे बता सकते हैं?
तो यहां पर कंगना सवाल करती हैं कि कौन सा तीर मारा है rahul gandhi ने जो उन्हें नेता विपक्ष बना दिया गया। नेता की लोकप्रियता कितनी है, उसके पीछे सांसद कितने हैं, साधारण सा ज्ञान होना चाहिए और वही ज्ञान बढ़ाने का काम करते manak gupta, जिसके बाद कंगना को समझ नहीं आता कि अब बोले तो बोले क्या। manak gupta किस तरह जवाब देते, जरा सुनिए।
क्या मुझे बता सकते हैं?
99 सीट्स लाए हैं,
अरे वो
10% सीट्स चाहिए होती हैं लीडर ऑफ ऑपोजिशन के लिए, उनको आई हैं। 55 सीट्स चाहिए होती हैं, उनको 99 आई हैं, तो मिल गया एलओपी।
ठीक है, अगर आपको ऐसे बात करनी है तो, तो फिर इसका कोई जवाब हो ही नहीं सकता।
manak gupta की हाजिर जवाब भी kangana ranaut की बोलती बंद कर देती है। कहती कि आप ऐसे ही बात करेंगे तो फिर जवाब हो ही नहीं सकता। क्यों जवाब नहीं हो सकता? एक साधारण सा गणित बताया है, लोकसभा के नियम बताए हैं कि कितनी सांसदों की संख्या चाहिए होती है नेता विपक्ष बनने के लिए। फिर कहते हैं कि अगर आपको ऐसे ही बात करनी है, नाराज हो गई कंगना मैडम। बताइए, बोलती बंद हो गई तो नाराज हो जाती है कि फिर बात नहीं हो सकती अगर आप ऐसे बात करेंगे तो। कैसे बात करें, आपके हिसाब से बात करें। manak gupta भी rahul gandhi की आलोचना करें। उसके बाद कंगना कहती कोई और नहीं था कांग्रेस में, मतलब इस बात का आखिरकार क्या लॉजिक है? कांग्रेस की मर्जी किसको बनाए, इंडिया गठबंधन की मर्जी किसको बनाया जाए, सारे दलों ने मिलकर rahul gandhi को बनाया है और kangana ranaut को इस बात का दर्द हो रहा है। कहती है कि और सीनियर नेता नहीं थे।
आपकी पार्टी में क्या पीएम मोदी से सीनियर कोई नेता नहीं है? बहुत सारे नेताओं को मार्गदर्शक मंडल में डाल दिया गया। कंगना बात करती है कि बीजेपी में ज्यादा लोकतंत्र है। अगर बीजेपी में लोकतंत्र है तो कंगना क्या बता सकती हैं कि बीजेपी का अध्यक्ष कहां से चुनकर आता है? जिसको आरएसएस और बीजेपी आलाकमान चाहते हैं, मिल बैठकर बना दिया जाता है। क्या कोई रायशुमारी की जाती है? तो अपने आप में कंगना का यह बयान बचकाना है कि बीजेपी में ज्यादा लोकतंत्र है, कांग्रेस में लोकतंत्र नहीं है। उसके बाद सोनिया गांधी पर पहुंच जाती हैं, कहती हैं कभी राहुल को बना दिया जाता है, कभी इनकी माता बन जाती हैं। माता के पास, राहुल गांधी के पास तो प्रधानमंत्री बनने का भी अवसर था, किसी और को बनाया ना। मनमोहन सिंह को प्रधानमंत्री बनाया। अगर सोनिया गांधी चाहती, अगर राहुल गांधी चाहते तो वो भी प्रधानमंत्री बन सकते थे। एक बार नहीं, दो बार मौका आया। अगर सबसे बड़ी कुर्सी खुद ही हथियानी थी तो राहुल गांधी हथिया सकते थे, लेकिन तब अगर सोनिया गांधी, राहुल गांधी ने सत्ता का लालच नहीं किया तो कंगना का ऐसा बोलना बनता नहीं है। और थोड़ा सामान्य ज्ञान बढ़ाना चाहिए। इस तरह राहुल गांधी का मजाक उड़ाने के चक्कर में अपना मजाक बनवा लेती हैं और उसके बाद कहती कि राहुल गांधी तो मजाकिया हैं, संसद में कुछ भी बोलते हैं। और आप क्या बोलती हैं, आपकी पार्टी तक आपसे किनारा कर लेती है। आप कंगना के इस बयान को लेकर क्या सोचते हैं कि राहुल गांधी ने क्या तीर मारा है, और मानक गुप्ता के इस जवाब को लेकर क्या सोचते हैं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो थैंक्स के ऑप्शन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इसके अलावा वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।